हिंदों का महांतम संगर्ष और प्रतिकार क्रूर अत्याचारी औरंजेब के समय में हुआ था जब पूरे भारत से हिंदों ने अपनी जाती भेदभाव को भुला कर इस काल में मुगलों के सामने डट कर लडाई लड़ी थी और इनके सपने को चूर-चूर किया था पूरे भारत से लोगों ने धर्म की रक्षा के लिए अपना अपना योगदान दिया था हाला कि ध्यास में इन विदेशी आकमनकारियों को ही दर्साया गया है बढ़ा चड़ा कर लेकिन हाल ही में हर्याणा की सरकार ने एक ऐसा फैसला लिया है कि अब बाबर औरंजेब की फ परजी इतिहास से उन्हें छुटकारा मिलेगा नमस्कार दोस्तों हमरी तेस पांडे स्वागत करते आप सबका अपने खोया भारत चैनल पर जहां पर इतिहास के आपको उन पन्नों के बारे में बताये जाता है जो कि ना तो कभी किसीन आपको सुनाया है और ना ही कहीं इतिहास की एक और कड़ी के बारे में जिससे औरंज ये भी हार गया होता अबर उसको समय रहते बाहर से मदद नहीं मिलती ये वीर योद्धा था वीरवर गोकुला सिंग जिसको गोकुला जाट के नाम से भी हम जानते हैं महराजा सुरजमल जी के ये पूरवज थे इनके पिता जी का नाम माध हो था और इतिहास की जानकारी से पता लगता है कि ये सिमसिनी इलाके में इनका जन्म हुआ था 1666 का समय था जब औरंज जेब के अत्यचारों की वज़ा से हर जगर त्रही त्रही मची हुई थी हिंदूों के इस्तिरियों को अपढ़न करके उनके साथ बालातकार किया जाता था धर्मानतर्ण किया जाता था और ना जाने क्या-क्या अत्यचार हिंदूों पर होते थे हिंदूों पर अत्यचार और प्रतार्णा सिर्फ इसलिए होती थी कि वो हिंदू है आगरा से दिल् सम्हालते ही फौजदार की अपनी टुकडियों के सैनिकों के दस्ते पूरे मतुरा छेत में फैला दिये लगान और कर्वसुलने के लिए मतलब हिंदूओं पर किसानों पर अत्यचार करने के लिए और सिर्फ उनको प्रताडित करने के लिए लगान नहीं देने पर इस्तिरों किसानों ने लगान देने से मना कर दिया पूरे छेत्र के किसानों ने यह आवाज उठाई जब यह बात औरंग जिव तक पहुंची तो उसने साही इसलामिक फर्मान सुना दिया और कहा काफिरों के मंदिरों को तोड़ दिया जाए उसके बाद कितने ही गुप्त काल तक के मंदिरों को तोड़ दिया गया और बहुत पुराने समय के मंदिरों को भी ध्वस्त कर दिया गया 1679 में अब्दुनवी ने सिरोहा गाउं पर हमला किया और उस समय वीर गोकुला जाट भी उसी गाउं में उस समय मौजूद थे इतिहास साक्षी है कि उस दिन इसकी सेना को गाजर मूली की तरक किसानों ने और वीर गोकुला की सेना ने काटा था औरंग जेब का ज्हंडा मत्रौ और आगरा तक से भी गायब कर दिया गया था औरंग जेब के पास जब ये गुंच पहुची तो उसने सैफ सिखन खा को मत्रौ का और आगरा का फौजदार नियुक् गुजर, अहिर, ठाकूर सभी समाज के लोग वीर गोकुला की किसानी सेना में थे जुन्हें ने डट कर मुगलों से सामना किया था और धर्म और देश की रक्षा के लिए अपना योगदान दिया था गोकुला की सेना एक बड़ा उधान है कि हमारे यहां जातिवा की कोई जगा नहीं थी यह सब अंग्रेजों के और इन मुगलों के करण ही देश में यह बिमारी आई थी पांच महिने तक ना जाने कितनी बार सैफ सिखन खा ने वीर गोकुला जी के साथ युद्ध किया और हर बार जीत गोकुला की ही हुई थी अंत में सैफ सिखन खाने संधी प उन्होंने कहा कि तुम्हारे वाढ़ साह को मुझसे माफी माँवनी चाहिये उसने मेरे धर्म का अपमान किया है मेरे मंदिरों को हानी पहुचाई है उसे मुझसे माफी मांगनी ही पड़ेगी। इसके बाद औरंग जेब ने 1679 में खुद वीर गोकुला से लड़ने आया और तिलपर से 20 मिल दूर इनसाही सेनाओं का मुकाबला हुआ। हथियार, तीर कमान और लाखों की सेना के सामने वीर गोकुला की सिर्फ 20,000 किसानी सेना थी। वो भी घरेलू हथियारों के साथ, लेकिन इस वीर युद्धा के सामने वो भी कम पड़ गई थी। इतिहास गवा है कि उस समय सिर्फ वीरों ने नहीं, चौधरानियों ने भी लड़ाई लड़ी थी। महिलाओं ने भी अपना योगदान इस लड़ाई में दिया था। पानी पत जैसा युद्ध भी एक दिन चला था। लेकिन ये युद्ध तीन दिन तक चला। पूरे तीन दिन तक वीर गोकुला जाट की सेना ने औरंग जेब की सेना को नाको चने चबाये थे। चोथे दिन तक वीर गोकुला की सेना जीत रही थी। लेकिन तभी एक बड़ी विसाल सेना औरंग जेब की मदद के लिए आ गई। जिसको हसन अली खान लीड कर रहा था। उसने आकर औरंग जेब की ताकत को दुगना कर दिया और उसके बाद वीर गोकुला की सेना धीरे धीरे ये लड़ाई हार गई। लड़ाई के चोथे दिन हजारों के संख्या में बहन बेटी और औरतों ने जोहर किया था। ताकि वो इन आकरमनकारियों मुगलों के हाथ ना लगे। और उसके बाद वीर गोकुला जाट और उनके ताउ उद्य सिंग को साथ हजार किसान सेनिकों के साथ बंदी बना लिय गया था। आगरा ले जाकर इनसे पूछा गया जान की कहर चाहते हो तो इसलाम कबूल कर लो रसूल के रास्ते पर चलो बोलो क्या चाहिए इसलाम या मौत। तब सभी ने एक सुर में जवाब दिया था कि तेरा खुदा और रसूल का रास्ता यही है जिस पर तू चल रहा है तो हमें इस रास्ते पर नहीं चलना है इसके बाद वीर गोकुला के एक एक जोडों को काट कर उन्हें मार दिया गया यह वीर योद्धा देश और धर्म की रक्षा के लिए अपना बलिदान दे गया यही हाल उन साथ हजार सेनिकों के साथ भी किया गया था कभी कभी हमे दुख जरूर होता है कि हम अपने पुरोजों के बारे में वीर पुरोजों के बारे में नहीं जानते हैं और अगर कोई बताता भी है तो हमें उसमें रूची भी नहीं रखते हैं खैर हमारा यह प्रयास हमेशा ही रहेगा लोग रूची ले या ना ले सही तिहास को हमारे बीर पुरोजों के इतिहास को हम अपने वीडियो के माध्यम से लोगों तक पहुंचाते रहेंगे इस वीडियो को देखने के बाद आपकी क्यार आए हमें कमेंट करके जरूर बताएगा और अगर चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब करें बेल आइकन चरूर प्रेस कर ले तो चलिए अगली वीडियो मिलते है कुछ नए जानकारी के साथ कुछ नए इतिहास के साथ तब तक जैहन वंदे मातरम